Hello my dear students, welcome to Kalyani juniors academy. अभी हम क्या डिस्कस कर रहे हैं, तो अभी हम Class 8 Ncert का Chapter 8 डिस्कस कर रहे हैं, जो कि है the short monsoon diary. तो the short monsoon diary का जो आधा पार्ट है, उस आधे पार्ट को हम ऑलरेडी देख चुके हैं। बचा हुआ आधा Chapter आज हम डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें ऑथर जिनका नाम है रस्किन बॉन्ड, उन्होंने अगस्त 3 से डिस्क्रिप्शन लिखा है। तो ये पूरे Chapter के बारे में यदि मैं एक ओवरव्यू आपको दूँ तो इस पूरे Chapter में मसूरी में रह रहे हैं रस्किन बॉन्ड जो है, और वो वहाँ पर जैसा उनको हिल्स में जो मानसून नज़र आ रहा है, जैसा उनको फील कर रहे हैं वो, जैसा उनको नेचर दिख रहा है चेंज होता हुआ, उसको उन्होंने बहुत ही अच्छे से, बहुत अच्छे तरीके से अपनी डायरी में, अ, डिस्क्राइब किया और उसी का स्टिल हमको ये जो Chapter है इस Chapter में मिल रहा है। तो अगस्त 3 की बात कर रहे हैं एंड आगे लिखते हैं author, and suddenly clean and pure the song of the whistling thrush emerges like a dark sweet secret from the depths of the ravine. Ravine का मतलब क्या होता है, जो गहरी खाई होती है, खाई या फिर आप ऐसा जो बोल सकते हैं ट्रेंच जैसा जो होता है उसको आप रेवाइन बोलते हैं। तो ये जो रेवाइन है इसमें बोला जा रहा है कि suddenly clean and pure the song of whistling thrush emerges. अब आपने देखा कि कंटिन्यूसली मिस्ट हो रहा है, मिस्ट मतलब बारिश हो रही है, तो सब कुछ ऑथर ने बोला कि सब कुछ शांत हो गया है, पक्षियों के चहचहाने की आवाज़ आना बंद हो गई है और सब कुछ ऐसा लग रहा है कि जैसे सब कुछ बिल्कुल बिल्कुल शांत हो गया है, एकदम पिन ड्रॉप साइलेंस नज़र आ रहा है और केवल किस चीज़ की आवाज़ आ रही है, बारिश की बूंदों के गिरने की आवाज़ आ रही है। तो इसी को बोला कि सॉन्ग केवल किसका नज़र आ रहा है, the song of whistling thrush emerges like a dark sweet secret. और ये कैसा इमर्ज हो रहा है, जैसे एक बहुत ही गहरा कोई सीक्रेट है जो रेवाइंस की डेप्थ में से उजागर हो रहा है। तो बहुत कुछ आपको यहाँ पर पोइट्री के फॉर्म में लिखी हुई बहुत गहरी बातें समझ में आती हैं। नेक्स्ट देखते हैं तो अगस्त 12 की बात कर रहे हैं। अब अगस्त 12 को का ऑथर डिस्क्राइब कर रहे हैं कि endless rain and a permanent mist, मतलब एंडलेस रेन, बारिश रुक ही नहीं रही है और कंटिन्यूसली मिस्ट होता जा रहा है। मिस्ट का मतलब क्या है, जो बारिश की फुहारें होती हैं उसको मिस्ट बोलते हैं। बहुत तेज़ बारिश भी नहीं है लेकिन रिमझिम रिमझिम बारिश बनी ही हुई है, उसे मिस्ट बोलते हैं। तो रेन ख़त्म नहीं हो रही है और परमानेंटली मिस्ट है वहाँ पर। We haven't seen the sun for 8 और 9 डेज, और हमने 8 से 9 दिन से सूर्य को नहीं देखा, मतलब कंटिन्यूसली बारिश हो, बारिश हो रही है। एवरीथिंग डैम्प एंड सॉगी, सब कुछ गीला हो चुका है और सॉगी हो चुका है। आपने देखा होगा कि बारिश होती है तो स्पेशली जहाँ पर रोड्स नहीं है, सीमेंटेड रोड्स नहीं है, तो वहाँ पे सब कीचड़ कीचड़ जैसा हो जाता है। तो उसी को बोला सब कुछ गीला गीला सा और सॉगी सा नज़र आ रहा है। नो वेयर टू गो, कहीं पर जाने का मन नहीं कर रहा है, कोई जगह ही नहीं है जाने के लिए। Pace the room, look out of the window at a few bobbing umbrellas. और उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, केवल आप अपने रूम में रहेंगे, वहीं पर आपको रुक जाना है और आप रूम की विंडो से जब बाहर देखते हैं तो आपको थोड़े थोड़े अम्ब्रेलाज नज़र आ रहे हैं लोगों की, क्योंकि जो लोग भी बाहर जा रहे हैं किसी बहुत ही इंपॉर्टेंट काम से ही जा रहे होंगे बाहर, तो वो अम्ब्रेला लेके बाहर जा रहे हैं।
At least it isn't cold rain. अब यहाँ पे ऑथर ने बोला कि चलो एक बात अच्छी है कि ये जो बारिश है ये ठंड वाली बारिश नहीं है, कोल्ड रेन नहीं है। नहीं तो जनरली आप मसूरी की बात करें तो एक हिल स्टेशन है और वहाँ पर बारिश में एक मुसीबत ये हो जाती है कि बहुत ठंडी ठंडी भी लगना स्टार्ट हो जाती है। तो वैसा वाला यहाँ पर अभी उन्हें फील नहीं हो रहा। कैसी रेन उनको नज़र आ रही है अभी, एक ऐसी फील हो रही है, वार्म रेन उन्हें फील हो फील हो रही है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं हम तो अगस्त ट्वेल्व की ही बात है। The hill sides are lush as late monsoon flowers begin to appear. अब बोला जा रहा है जो हिल साइड्स हैं वो पूरी तरीके से फ्लावर से भर गई हैं, लश हो चुकी हैं फ्लावर से, क्योंकि लेट मानसून फ्लावर्स जो हैं वो अपीयर होना स्टार्ट हो गए हैं, दिखना स्टार्ट हो गए हैं। और ये जो फ्लावर्स हैं उनमें कौन कौन से हैं? वाइल्ड बैल्सम आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये जो है ये वाला है आपका वाइल्ड बैल्सम। उसके बाद है दहलियाज, ये वाले जो फ्लावर्स होते हैं पिच कलर के फ्लावर्स आते हैं, इनको दहलियाज बोला जाता है। उसके बाद है आपके बेगोनियाज, बेगोनियाज इस तरीके के लगते हैं, थोड़े थोड़े ऑर्किड जैसे ये नज़र आते हैं। और लास्ट में ग्राउंड ऑर्किड्स, ये देखो ये एक्चुअल वाले आपके ऑर्किड्स हैं। तो डहलियाज, ऑर्किड, बेगोनियाज, बेगोनियाज ये हैं। उसके बाद बैल्सम जो है बैल्सम। तो ये सारे फ्लावर्स से आपका पूरा जो हिल साइड है वो भरा हुआ नज़र आ रहा है। तो आप इमेजिन कर सकते हैं हिल साइड में आपको इतनी वैरायटी के फ्लावर्स नज़र आ रहे हैं एक साथ जब आप विंडो में से देख रहे हैं तो कितना सुंदर दृश्य होगा, कितना अच्छा लग रहा होगा उस समय देखने में। आगे अगस्त 31 की बात है और बोला जा रहा है it is the last day of August and the lush monsoon growth has reached peaks. अब ये जो है अगस्त 31, ये लास्ट डे है अगस्त का, और जो मानसून ग्रोथ का जो है, जो मानसून ग्रोथ आपने देखा कि इतने सारे फ्लावर्स उग रहे हैं तो वो अपनी पीक पर पहुंच चुके हैं। The seeds of cobra lily are turning red. अब देखो एक खासियत होती है, आपने देखा था कि जैसे ही मानसून स्टार्ट होना स्टार्ट होता है तो जनरली क्या होता है कि फर्न्स जैसे होते हैं ये आ, कोबरा लिली जो है, और फर्न्स में से ये ऐसे निकलते हुए नज़र आती हैं, मतलब फ्लावर्स ये निकलते हुए नज़र आते हैं फर्न्स में से। अब एक और बात यहाँ पर आती है, जब मानसून ख़त्म होने वाला होता है तो इनकी जो सीड्स हैं, ये सीड्स कैसी हो जाती हैं, ऐसी रेड कलर की हो जाती हैं। तो ये इस बात का साइन होता है कि अब मानसून ख़त्म होने वाला है। तो वही बात ऑथर ने बोली, the seeds of the cobra lily are turning red signifying that the rains are coming to an end. और ये क्या सिग्निफाई कर रही हैं कि अब मानसून ख़त्म होने वाला है, बारिश अब एंड पर है, मतलब ख़त्म होने वाली है। अगस्त 31 को ही उन्होंने एक और बात लिखी, in a few days the ferns will start turning yellow. थोड़े ही दिन में ये जो फर्न्स हैं इसी में से कोबरा लिली निकलती हुई नजर आई थी, तो ये क्या होने लगेंगे, ये येलो होने लगेंगे। But right now they are still firm green and upright. लेकिन अभी वो कैसे दिख रहे हैं, वो फर्म बहुत स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं, ग्रीन दिख रहे हैं और अपराइट दिख रहे हैं। येलो हो जाएंगे थोड़े से झुक जाएंगे, मुरझा जाएंगे, अभी ऐसे मुरझाए हुए नहीं नजर आ रहे। Ground orchids, mauve ladies slipper and the white butterfly orchids put on a fashion display on the grassy slopes of Landour. तो लैंडोवर में ही रहते हैं मसूरी में, और जो ऑथर है वो बोल रहे हैं कि ground orchids, mauve lady slipper और जो वाइट बटरफ्लाई ऑर्किड्स हैं, ये अलग अलग फ्लावर्स के नाम हैं। तो ये एकदम बहुत सुंदर सा फैशन डिस्प्ले कर रहे हैं ग्रासी स्लोप्स के पर लैंडोवर के। तो पूरी तरफ घास ही घास नज़र आ रही है और इतने सुंदर सुंदर से जो फ्लावर्स हैं वो नज़र आ रहे हैं हिल्स पर।
आगे क्या बोला है, अगस्त 31 में उन्होंने बोला wild dahlias red yellow and magenta rear their heads from the rocky cervices where they have taken hold. Wild dahlias जो है, यहाँ पर आपने देखा था इसे पिच कलर के दहलियाज होते हैं। पिच के अलावा ये किस किस कलर के होते हैं, ये रेड येलो और मजेंटा कलर के भी होते हैं। तो ये आपको रॉकी सर्वाइसेस में से निकलते हुए नजर आ रहे हैं। रॉकी सर्वाइक्स का मतलब क्या होता है, ये सर्वाइक्स जो शब्द है तो प-, पत्थरों के बीच में जो दरारें होती हैं, आपने पहाड़ देखे होंगे तो पहाड़ कैसे रहते हैं, उसमें स्टोन्स दिखता है, मतलब चट्टान होती है, तो उसमें से बीच बीच में से जहाँ पर दरारें हैं वहाँ पर आपको वाइल्ड दहलियाज नज़र आ रहे हैं, उनको क्या बोला जाता है, रॉकी सर्वाइक्स बोला जाता है माउंटेन का। तो ये पूरा डिस्क्रिप्शन दिया है अगस्त थर्टी फर्स्ट का ऑथर ने। सर्वाइक्स वही है, narrow openings on cracks in rock और वॉल। अब देखो आगे लिखा हुआ है snakes and rodents flooded out of their holes and burrows. अब देखो स्नो स्नेक्स और रोडेंट्स, रोडेंट्स का मतलब क्या होता है, जो ज़मीन में रहने वाले जीव जंतु होते हैं उनको रोडेंट्स बोलते हैं, स्पेशली जो फसल को नुकसान पहुंचाते हैं उनको भी आप रोडेंट्स बोल देते हैं। तो स्नेक और रोडेंट्स जो हैं वो फ्लड आउट हो चुके हैं उनके होल्स और बरोज से। आपने देखा होगा कि जब बारिश होती है और ज़मीन में रहने वाले जीव जंतुओं के उसमें पानी भर जाता है, जो उनका घर है उसमें पानी भर जाता है, तो वो ज़मीन पर निकल के आने लगते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पर डिस्क्राइब की है ऑथर ने। आगे उन्होंने बोला take shelter in roofs, attics and godowns. और इन्होंने कहाँ पर पनाह ली है, रूफ्स जो घरों की छत है, एटिक्स है या फिर गोडाउन्स है, वहाँ पर इन लोगों ने पनाह ली है। A shrew weak of eyesight blunders about the rooms much to the amusement of the children. Shrew भी एक प्रकार का रोडेंट ही है, वो क्या निकल रहा है, आईसाइट उसकी थोड़ी सी आपको कैसे दिख रही है, वीक दिख रही है, और वो जब ज़मीन में से निकला तो वो रूम में ही ब्लंडर करने लगता है, मतलब दौड़ने भागने लगता है, और जो बच्चों के अम्यूजमेंट की, उनकी खुशी की वजह बन जाता है। ये श्रू क्या है, श्रू एक्चुअल में आपने देखा होगा छछूंदर जो होता है उसको श्रू बोला जाता है। छछूंदर आपने देखी एक प्रजाति होती है चूहे जैसी नजर आती है, उसको श्रू बोलते हैं। अब देखो जब ये बच्चों के बीच में आ गई और रूम में आ गई, तब यहाँ पर क्या बोला, ग्रैंड मदर ने बोला don't kill it admonishes the grandmother. जो बच्चे वहाँ पर खेल रहे थे उनकी दादी ने उन्हें बोला कि इसे मारना मत। क्यों मत मारना, चुचंदर, chuchundars are lucky they bring money. आगे दादी बोल रही हैं कि जो चुचंदर होती है ये बहुत लकी होती हैं, गुड लक का साइन होती हैं और ये मनी अपने साथ में लेके आती हैं। तो इस तरीके की बात दादी ने बोली और आगे ऑथर इस बात को क्लैरिफाई भी कर, कर रहे हैं और वो बोल रहे हैं and sure enough I receive a cheque in the mail. और श्योर इनफ मुझे आज मेल में एक चेक भी मिला, not a very large one but welcome all the same. बहुत ज़्यादा बड़ा चेक नहीं था लेकिन फिर भी बहुत ही वेलकम वाला चेक था क्योंकि वो अचानक से मिला है। तो ये पूरी बात डिस्क्रिप्शन दिया चुचंदर के बारे में, स्नेक्स और रॉडेंट्स के बारे में, फ्लावर्स के बारे में आप ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन देख चुके हैं ऑथर का। तो ये था आपका अगस्त थर्टी फर्स्ट तक का। अब अक्टूबर थ्री की बात कर रहे हैं। We have gone straight from monsoon into winter rain. अब देखिए अक्टूबर थ्री हो गया, अगस्त चला गया, पूरा सितंबर निकल चुका, अब अक्टूबर की बात है। तो अक्टूबर में वैसे ही मौसम सर्द हो जाता है, तो अभी भी बारिश हो रही है और अब ये जो बारिश है ये कैसी रेन है, ये विंटर रेन है।
स्नो एट हायर एल्टीट्यूड्स, और अकेली बारिश नहीं हो रही है, हायर एल्टीट्यूड्स जो है वहाँ पर स्नो भी गिर रही है। After an evening hailstorm, the sky and hills are suffused with a beautiful golden light. Evening में जो हेल स्टॉर्म हुआ, जो बारिश हुई बहुत तेज़, बिजली वगैरह चमकी, उसके बाद क्या दिख रहा है कि आ, स्काई और जो हिल्स हैं वो बहुत ही ब्यूटीफुल सी गोल्डन लाइट से घिर गए हैं। आपने देखा होगा कि शाम हो रही होती है और बहुत बारिश हो चुकी है ऑलरेडी, तो जब शाम का समय है तभी जो बादल है उसमें से जो सनसेट है, सनसेट की जो रोशनी आती है वो गोल्डन गोल्डन सी नज़र आती है, सब कुछ आपको गोल्डन गोल्डन नज़र आता है। तो वैसा ही नज़र आ रहा है वहाँ पर मसूरी जब हमारे ऑथर देख रहे हैं तब। अब जनवरी 26 की बात कर रहे हैं ऑथर, अक्टूबर की बात ऑलरेडी पूरी हो चुकी है और अब जनवरी में बात हो रही है। तो winter rains in the hills in the hushed silence of the house when I am quite alone. अब विंटर रेन्स ही चल रही है अक्टूबर से लेकर जनवरी तक, और जनवरी में ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी होती है। तो ऑथर बोल रहे हैं कि मैं अपने घर में बिल्कुल अलोन बैठा हुआ हूँ और मुझे बिल्कुल हश्ड साइलेंस नज़र आ रहा है, सुनाई दे रहा है, बिल्कुल साइलेंस सुनाई दे रहा है मुझे हिल्स में, और विंटर रेन्स हो रही हैं हिल्स में। And my friend who was here has gone, it is very lonely very quiet as I sit in a liquid silence, a silence within. अब आगे ऑथर बोल रहे हैं कि थोड़ी देर पहले तक इनके पास इनका एक फ्रेंड भी बैठा हुआ था, लेकिन वो चला गया, तो अब इन्हें बहुत अकेलापन लग रहा है, बहुत क्वाइट सा लग रहा है, कोई आवाज़ नहीं आ रही और सिर्फ उनको बारिश बारिश की आवाज़ आ रही है। अ साइलेंस विद इन, और ये जो साइलेंस है ये अपने आप अंदर तक का साइलेंस उनको समझ में आ रहा है। Surrounded by the rhythm of rain, the steady drift of water on leaves, on lemons, on roof, drumming on drenched dahlias and window panes. अब वो आगे बोल रहे हैं कि पूरा उनको रिद्म किस चीज़ का सुनाई दे रहा है, केवल और केवल बारिश का रिद्म उनको सुनाई दे रहा है। इसके अलावा वाटर जो है वो लीव्स पर नज़र आ रहा है, लेमन्स पर नज़र आ रहा है, रूफ पर नज़र आ रहा है, ड्रमिंग होता हुआ नज़र आ रहा है। मतलब बारिश जब होती है तो रूफ्स ऐसे बजते हुए नज़र आते हैं, जो स्पेशली टिन, टिन के रूफ्स हैं। उसके बाद ड्रेंच्ड दहलियाज, जो दहलियाज फ्लावर्स हैं वो पूरी तरीके से भीग चुके हैं पानी में, और विंडो पैंस जो है, विंडो पैंस पर भी उन्हें पानी नज़र आ रहा है। आगे जनवरी 26 को उन्होंने बोला, while the mist holds the house in a dark caress, as I pause near a window the rain stops. अब आगे उन्होंने बोला कि जो मिस्ट है उसने होल्ड कर लिया था पूरे हाउस को डार्क कैरेस में। कैरेस का मतलब क्या होता है, टचिंग और होल्डिंग लविंगली, तो बहुत प्यार से किसी चीज़ को टच करना या होल्ड करना उसका होता है कैरेस। तो आगे ऑथर ने डिस्क्राइब किया कि ऐसा लग रहा है जैसे मिस्ट ने घर को गले लगा लिया है, बहुत अच्छे से उसको होल्ड कर लिया है। As I pause near a window, जैसे ही मैं विंडो के नीचे रुका, विंडो के पास में रुका, बारिश भी रुक गई, रेन स्टॉप हो गई, एंड स्टार्ट्स अगेन, और उसके बाद वो वापस से स्टार्ट हो जाती है। And the trees no longer green but grey menace me with their loneliness. अब आगे वो बोल रहे हैं कि ट्री जो अब ग्रीन नहीं रह गए हैं बल्कि अब ग्रे कलर के दिखने लगे हैं, तो वो मुझे डरा रहे हैं लोनलीनेस से। मिनेस का मतलब होता है डराना, थ्रेटन करना। तो ट्रीज ऐसे नज़र आ रहे हैं जैसे वो खुशनुमा नहीं नज़र आ रहे, वो डर पैदा कर रहे हैं क्योंकि वो ग्रे कलर के नज़र आ रहे हैं। ग्रे कलर के क्यों नज़र आ रहे हैं? आपने देखा कि अभी आपने देखा था कि हिल्स पर क्या हो रही है, स्नोफॉल भी हो रहा है, बर्फ़बारी भी हो रही है। तो जब बर्फ़बारी होती है पेड़ों के ऊपर तो पूरा वाइट कलर के वो बिछ जाता है उनके ऊपर, पूरी वाइट स्नो बिछ जाती है। तो ये जो वाइट स्नो बिछ जाती है तो ये थोड़ी दूर से जब अंधेरा अंधेरा होता है तो कैसी नज़र आती है, ग्रे टाइप की नज़र आती है। तो इस तरीके से पूरा डिस्क्राइब किया हमारे ऑथर ने कि उनको कैसा समझ में आ रही है रेन। मार्च 23 की बात है, अब जनवरी हो गया, फरवरी हो गया, मार्च 23 की बात है। Late March end of winter, अब क्या है, विंटर खत्म हो चुका है। The blackest cloud I have ever seen squatted over Mussoorie and then it hailed marbles from half और हाफ एन आवर। अब जो ब्लैकेस्ट सबसे काला जो क्लाउड था उसके बारे में बोला जा रहा है कि वो जा चुका है मसूरी के ऊपर से और मार्बल्स गिरा रहा है वो किसके ऊपर, मसूरी के ऊपर। तो इस तरीके की स्नोफॉल समझ में आ रही है मार्च 23 को। Nothing like a hail storm to clear the sky, और ये जो हेल स्टॉर्म है इससे ज़्यादा अच्छा कुछ भी नहीं है स्काई को क्लियर करने के लिए। Even as I write I see a rainbow forming, और जब मैं ये लिख रहा हूँ मार्च 23 को, उस समय भी मुझे नज़र आ रहा है कि रेनबो बन रहा है। तो इतना सुंदर सा मसूरी उस समय दिख रहा है, प्रतीत हो रहा है, और इसको बहुत ब्यूटीफुली डिस्क्राइब किया है रस्किन बॉन्ड ने। रस्किन बॉन्ड के बारे में ऑलरेडी आप सब कुछ पढ़ चुके हैं कि कौन है, कैसे ऑथर है। आई होप आपने इस स्टोरी को एंजॉय किया होगा। ये जो शॉर्ट मानसून स्टोरी है इसके थ्रू आपने पूरा मेमोराइज करने की या फिर इमेजिन करने की कोशिश की होगी मसूरी को, और आप बहुत अच्छे से इमेजिन कर भी पाए होंगे। अब चलते हैं हम लोग कॉम्प्रहेंशन चेक पर। जो पहला क्वेश्चन है वो आपकी स्क्रीन पर है। When does the monsoon season begin and when does it end? कब स्टार्ट हुआ था, कब एंड हुआ? How do you prepare to face the monsoon? आप कैसे प्रिपेयर करते हैं मानसून को फेस करने के लिए, ये ऑथर ने पूछा है। अब आपको बताना है, देखिए the monsoon season in Mussoorie begins from June 24-25, June 24-25 से ऑथर ने डिस्क्राइब करना स्टार्ट हुआ था, तो वहाँ से स्टार्ट हुआ था। उसके बाद by August 2 the people are fed up with rain, और 2 अगस्त तक आते आते पीपल बहुत उब चुके थे रेन से। उसके बाद ये ख़त्म कब होती है, अगस्त 31 को जाके ख़त्म होती है। उसके बाद विंटर रेन जो है वो स्टार्ट हो जाती है, और विंटर रेन कब तक चलती है, लेट मार्च तक चलती है, 24 मार्च अभी आपने देखा। अब जब मानसून आता है तो आप कैसे प्रिपेयर करते हो, तो आप अपनी रेन कोट्स निकाल लेते हैं, अम्ब्रेलाज निकाल लेते हैं, वही बात आप लिखेंगे, we take out our rain coats and umbrellas to face the monsoon. तो इस तरीके से आपका ये जो आंसर है, इस क्वेश्चन का आंसर आप फ्रेम कर सकते हैं। Second question, which hill station does the author describe in this diary entry? तो इस डायरी में क्या, कौन सा हिल स्टेशन डिस्क्राइब किया गया, मसूरी डिस्क्राइब किया गया, क्योंकि ऑथर वहीं के रहने वाले हैं, वहाँ पे एक छोटा सा गाँव जो कि है लैंडोर। थर्ड क्वेश्चन है, for how many days does it rain without stopping, what does the author do on these days? तो जब ऐसे कौन से दिन बताए थे जब रेन स्टॉप ही नहीं हो रही थी, तो आपने देखा था 8 से 9 दिन से सूर्य नहीं नज़र आया है हमें, सन नहीं निकला है, तो उससे समझ में आ रहा है कि वो लगातार वाली बारिश थी, नॉन स्टॉप रेन थी। तो 8 से 9 डेज आपको लिखना है। आगे आप लिखेंगे the author keeps pacing the room and looking out of the window. तो ऑथर आराम से रूम में बैठे हुए थे और वो क्या कर रहे थे, विंडो के बाहर देख रहे थे। विंडो के बाहर देख रहे थे तो उनको बहुत कम से अम्ब्रेलाज नज़र आ रहे थे जो बॉबिंग अप हो रहे थे, ठीक है। Fourth question, where do the snakes and rodents take shelter, why? जो स्नेक्स और रोडेंट्स हैं उन्होंने कहाँ पर शेल्टर लिया था और ऐसा क्यों किया था?
उन्होंने रूफ्स पर, एटिक्स पर और गोडाउन्स पर शेल्टर लिया था। और ऐसा क्यों किया था? क्योंकि ज़मीन में उनके जो बिल थे, जो उनका घर था, उसमें पानी भर गया था। तो इसी को आपको लिखना है, the rodents and snakes take shelter in roofs, attics and godowns. They do so because their holes are flooded with rain water. उनका जो होल्स हैं उसमें बारिश का पानी भर गया था। Fifth question, what did the author receive in the mail? Author को मेल में क्या मिला था? तो एक चेक मिला था। तो छछूंदर को देखने के बाद उन्हें एक चेक मिला था। तो the author received a cheque in the mail. Next question, बस यहाँ पर हमारी ये जो पूरी जो ब्यूटीफुल सी स्टोरी थी वो ब्यूटीफुल सी स्टोरी खत्म होती है। आई होप आपने इस सेशन को एंजॉय किया होगा, कॉम्प्रहेंशन चेक भी आपको समझ में आया होगा और आप बहुत अच्छे से इसे अटैम्प्ट कर पाएंगे एग्जाम में जब पूछा जाएगा और बहुत अच्छे से मार्क्स स्कोर कर पाएंगे। Thanks for watching and take care.